मुंबई गेला कही दिवसान पासुन उगुढेव घेतलेला पाउसान काल पुन्हा जोरदार हजरी लावली। मुंबई शहरा सह उपनगरात रातरी पासुनस मुस्वलधार पाउस पड़ता है। मुंबई शहरात गेला बारा तासाथ 230 मिलिमेटर पाउसाची तर पूर्व आने पश्चे मुपनगरात प्रत्यकी 112 मिलिमेटर पाउसाची नोन जालिया है। मुस्वलधार पाउसाचा परिणाम रेलवे तसच रस्ते वहातु की वरही जाला है। पश्चिम रेलवे ची वहातु पूर्ण पणे विसकली जालिया सुन पूर्व आने हार्बर रेलवे मारगावर ची वहातु कही ठप जालिया है। सायन, दादर तसत परल भागाट ठिक ठिकाणी, सखल भागात मोठा प्रमानात पाउसाचा पाणी साचले न रस्ते वहातु की वरही तैसा परिणाम साला है। त्या मुले कही ठिकाणी वहातु दुसरे मारगाना वळवनाता लिया है। कांद्यवली पूर्व दृतगती महामारगा वर आज सकाली दरण कोसललाची घटना घडली। बुरहन मुंबई महापाली का क्षेतरात काल रातरी वसन सुरू असलेल्या संततधार पाउसाचा आने भारतिया हवामान खात्याने दिलेल्या अतिय व्रुष्टी चा इशाराचा पार्शो भूमिवर आज बुरहन मुंबई महापाली का क्षेतरातिल अत्यावशक सेवा वगलता इतर सर्व कार्या लए आणि आस्थापन बंद ठेवनेचा आवाहन मुंबई महानगर पालीके न केला आहे। तसच भारतीय हावामान खात्याने दिलेले हावामान अन्दा जानुसार मुंबई शहराणी उपनगरात आज मुसरधार परजन्य वुरुषिती शक्केता आसुन संबुद्राला दुपारी 12 वाजुन 47 मिंटानी भरती यणा रहे। त्या मुने नागरी कानना घरा बाहर न पढ़ने चा आवाहन ही मुंबई महानगर पाली के तरफे करने ताला आहे। अधुन मधुन जोरदार सरेंसह संततधार पाउस पड़ता है। तर रतनागरी जिल्हात रात्री पसुनस मुस्वाधार पाउस पड़ता है।